आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप अपने कैरियर को चूज करें, कैसे डिसाइड करें और मैंने कैसे डिसाइड किया है कि मुझे अब लाइफ में करना क्या है। क्या मुझे नौकर बन के काम करना है या मैं खुद का मालिक बनना चाहता हूँ। मैं डिसाइड करना चाहता हूँ कि मेरी लाइफ किस तरीके से होनी चाहिए। क्या मैं सुबह नौ से शाम के पाँच बजे तक किसी दूसरे इंसान के लिए मेहनत करना चाहता हूँ या फिर मैं सुबह नौ से अगली सुबह नौ तक चौबीस घंटे अपने लिए काम करना चाहता हूँ। बिकॉज दूसरे के लिए काम करने से अच्छा होगा मेरे लिए कि मैं अपने लिए काम करूँ और जो भी ग्रोथ होंगी वो मेरी होंगी। सिंपल सी बात आती है। तो बात करें कि क्या, कैसे, क्यों डिसाइड करना चाहिए कि हम किस कैरियर में जाना चाहते हैं। नॉर्मली कॉलेजेस के अंदर जब हम एंट्री करते हैं तो क्या चीज़ सोचकर एंट्री करते हैं। देखो, रिलेट करना आपके साथ भी ऐसा ही हुआ है और मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है और मैं फील करता हूँ मेरा बहुत बुरा कटा। सिंपल सी बात है। अब ये कैसे फील होता है समझो। अगर हम बात करें कॉलेज में जब हम एंट्री लेते हैं ट्वेल्थ कंप्लीट करने के बाद में, किसी का आईआईटी के अंदर सिलेक्शन हुआ, दैट्स गुड, नहीं हुआ तो वो क्या करता है, अपने रिलेटिव से पूछता है कि मुझे क्या करना चाहिए, बिकॉज उसके पास उस पर्टिकुलर टाइम पर इतनी नॉलेज नहीं होती कि वो डिसाइड कर पाए कि मुझे करना क्या है। अब जैसे कि मैंने किसी से पूछा कि भाई मुझे क्या करना चाहिए, मुझे बताया गया कि इस वाले फील्ड में सबसे ज़्यादा नौकरियां निकलती हैं, जॉब मिलने में आसानी होती है और हमें तो पैसा ही कमाना था, कॉमन सी बात है, हम भी वहां पे चल दिए। अब चलने के बाद कॉलेजेस के अंदर जब जाते हैं तो कॉलेज में देखा गया कि अंदर जाके पता लगता है, वो कहते हैं बेटा आपको ये भी करना पड़ेगा, आपको ये वाली लैब भी करनी पड़ेगी, आपको ये वाले सर्टिफिकेट्स भी लेने पड़ेंगे, तब जाकर तुम्हें नौकरी के लिए बिठाया जाएगा और तुम्हारा इंटरव्यू होगा। ओके, पहले बताया गया था कि कंप्लीट कर लो जॉब मिल जाएगी, अब बताया जा रहा है कि अब ये डिग्री के साथ साथ ये सर्टिफिकेट्स भी चाहिए। जब इंटरव्यू में जाते हैं वहां पे हमें एज एन इंटर्न बोलकर कि तुम नए हो, तुम्हें कम सैलरी दी जाएगी, तुमको एक्सपीरियंस ज्यादा गेन होगा, ये बोलकर हमें बहुत कम छोटी सी सैलरी पर लाइक किसी कंपनी में ले जाया जाता है, छह महीने काम कराया जाता है और उसके बाद में हमें वहां से प्रेशर के थ्रू लाइक हमारे ऊपर इतना काम दिया जाता है कि हम कहते हैं क्या टेन थाउजेंड में हमारी जान लेना चाहते हो, तो उस बेस पर हम वहां पर कंपनी को छोड़कर चले जाते हैं। तो ये हुआ हमारी जर्नी कह सकते हो कैरियर को चूज करने की, जब हम किसी दूसरे के थ्रू कैरियर को चूज करते हैं तो। अब बात आती है लाइक हम कैसे चूज करें। अभी अगर आप 18 से लेकर 22 की एज के अंदर काउंट होते हो तो आज के समय में पैसे कमाने के लिए अगर आप जॉब करना चाहते हो तो वो सबसे बड़ी बेवकूफी काउंट होगी। आपको करना क्या चाहिए, अपनी स्किल्स को इंप्रूव करना चाहिए। अभी स्किल्स इंप्रूव करने की बात की जाए तो मैं खुद की स्किल्स इंप्रूव करने के बाद ही ये बातें बोल पा रहा हूँ, अदरवाइज अगर आप मेरी पहली वीडियो जाकर देखोगे तो मुझे बोलना भी ढंग से नहीं आता। और आज की बात की जाए तो मेरे बोलने के तरीके से लेकर, मेरे बात करने के तरीके से लेकर, मेरे सोचने की जो भी कैपेबिलिटीज थी वो चेंज हो चुकी है। इसके पीछे का रीजन सेल्फ वर्क, आपको खुद पे फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। अब एज एन ट्रेडर अगर मैं बात करूं, मैं खुद को बोलूं तो मैं बोल सकता हूं कि मैं एज एन ट्रेडर वर्क कर रहा हूं और मैं यही चीज करने वाला हूं, बिकॉज मेरा जो लाइफ स्टाइल है, जैसे मैं जीना चाहता हूं, जो चीज मैं चाहता हूं वो इसके थ्रू अचीव की जा सकती है। और यहाँ पर कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप इस पोस्ट से ऊपर नहीं जा सकते। मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो दिन के लाख रुपए कमाते हैं और उनको वो ऐसा लगता है जैसे उन्होंने सौ रुपए कमाए हो, बिकॉज उन्होंने अपनी मेंटलिटी, अपनी माइंड और साइकोलॉजी को इतना हाई कर लिया है, जो कि आप और मैं अगर हम किसी जॉब में काम कर रहे होते तो आने वाले पचास साल में भी लाख रुपए महीना नहीं कमा पाते। तो ये चीज कैसे अचीव की जा सकती है? ये चीज अचीव की जा सकती है नॉलेज के साथ। अब नॉलेज की बात की जाए तो आज की नॉलेज ये है कि कैसे आप अपने कैरियर को डिसाइड करना चाहते हो कि trading एक अच्छा कैरियर काउंट होगा या फिर नहीं होगा। देखो दोस्तों, मैं आपको कुछ चीजें बताता हूँ जो मेरे साथ खुद हो रही है। हो रही है का मतलब है कि trading को चूज करने में क्या प्रॉब्लम आई मुझे और क्या चीजें भी मैं अचीव कर पा रहा हूँ। देखो कॉमन सी बात आती है, अगर आप trading को चूज करते हो तो आप अपनी मर्जी से काम कर सकते हो। आपको सुबह उठकर ना, सुबह नौ बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक किसी दूसरे के लिए काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने लिए काम करोगे, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, आप किसी एक कंपनी में काम नहीं करोगे। आपका आज मन है कि मैं एसबीआई के अंदर काम करना चाहता हूं क्योंकि एसबीआई में आज अच्छा रिजल्ट आया है और मैं यहाँ से प्रॉफिट कमाना चाहता हूं, देन आप वहां पे काम कीजिए। आपका मन कर रहा है मैं दस कंपनी में काम करना चाहता हूं, आप वहां पे काम कीजिए। आपका मन कर रहा है मैं करेंसी मार्केट में काम करना चाहता हूं, आप वहां पे कीजिए। आपका मन कर रहा है मैं नेचुरल प्रोडक्ट में काम करना चाहता हूं, आप वहां पे कीजिए। मुद्दा यह आता है बस आपके पास उस पर्टिकुलर फील्ड की नॉलेज होनी चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। रही बात पैसे की, तो अगर आपके पास बहुत कम अमाउंट भी है ना, डेफिनेटली वो बहुत जल्दी बड़ा हो जाएगा। सिंपल सी बात है, क्योंकि आपकी नॉलेज ना उसको कंपाउंडिंग के तहत बहुत ज्यादा ग्रो कर देगी। तो ये तो हुई इसकी कुछ पॉजिटिव पॉइंट। आप अपने घर में बैठकर काम कर सकते हो, आप अपने गांव से काम कर सकते हो, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप अपनी फैमिली के साथ रहकर काम कर सकते हो। लाइक अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं अपनी फैमिली के साथ रहता हूं। नॉर्मली मैंने देखा है कि पढ़ाई करने के बाद में बच्चे अपने माँ बाप को, भाई बहन को छोड़कर दूसरी सिटी में काम करने जाते हैं, जहां पे वो एज एन स्लेव काम करते हैं। सुबह उठते हैं, शाम तक आते हैं, रात को सोते हैं और अगेन वही साइकिल चलती रहती है। और वो इतनी लंबी चलती है कि उनकी आधी जिंदगी तो वहां पे जॉब करते करते बीत जाती है। कॉमन सी बात आती है। बट अभी अगर मैं अपनी बात करूं, मैं अपने घर में रहता हूं, मेरा जब मन करता है मैं तब काम करता हूं। मेरा मन कर रहा है मुझे कहीं जाना है तो मैं अपनी पर्सनल चॉइस से छुट्टी ले सकता हूं। मार्केट आपको ये नहीं कहती कि आप चौबीस घंटे मेरे सामने बैठे रहो। अगर आपने अपनी trading स्ट्रेटजीज का सुधारा हुआ है, मैं आपको बताना चाहूंगा गवर्नमेंट ने अभी पेंशन बंद कर दी है, बट trading कर कर आप आज भी पेंशन जनरेट कर सकते हो। जो ऑप्शन सेलर होते हैं वो ऑप्शन सेलर मंथली लाखों रुपए कमा जाते हैं कुछ ना करते हुए भी, क्योंकि वो ऑप्शन सेलिंग करके बैठे हैं, वहां पे उनको टाइम वैल्यू मिलती जा रही है। सेम चीज इंप्लीमेंट होती है, ऐसा किसी भी बिजनेस में काउंट नहीं किया जा सकता कि आप कुछ ना कर रहे हो तब भी आप पैसा कमा रहे हैं। यहाँ पर अच्छी बात पता क्या है जो मैंने खुद महसूस की है कि क्या अच्छी बातें हैं, यहाँ पे आप पैसे के लिए काम नहीं करते हो। और मेरी भी आज मेंटलिटी चेंज हो चुकी है, लाइक मैं कभी भी पैसे के लिए काम करने के लिए अब तैयार नहीं होता। ठीक है, पैसा मेरे लिए काम करना चाहिए। अभी वो छोटी क्वांटिटी में काम कर रहा है, बट जिस दिन बड़ी क्वांटिटी होगा तो मुझे मैनेज करना आता होगा, क्योंकि मैंने छोटे अमाउंट से स्टार्ट की है और मैंने वो खुद अचीव किया है, मैंने वो नॉलेज खुद अचीव की है, तो कॉमन सी बात है मैं उसको मैनेज कर पाऊंगा। कॉमन सी बात है, आपको अगर मैं अभी वन सी आर हाथ में दूंगा ना तो आप जब ट्रेड करोगे तो आपके हाथ कांप जाएंगे, बट अगर मैं आपको वन लाख दूंगा और वन लाख के टू लाख आपने बना दिए, देन आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल होगा ना वो साथ में आसमान पे होता है। और ये चीज जॉब करने वाला इंसान कभी नहीं कर सकता। उसको केवल इतना पता है कि मुझे थर्टी थाउजेंड पर मंथ मिलती है और मेरी टू परसेंट की इंक्रीजमेंट आने वाली है, वो उस हिसाब से जीता है क्योंकि उसकी उसी लेवल की मेंटलिटी बन जाती है। अब बात आती है trading करने में कुछ नुकसान भी होते हैं। नुकसान बड़े सिंपल से हैं अगर आप समझ सकें। नुकसान ये है कि आपके ज्यादा दोस्त नहीं होते, आपसे जो भी इंसान बात करता है वो किसी ना किसी लालच में बात करता है। दैट्स ट्रू, बेसिकली ये सच है। और आपको अकेले ही रहना पड़ता है because as an trader आपको ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना होता। मैं अपनी बात करूं, मैं किसी से ज़्यादा डिस्कस नहीं करता कि ये शेयर ऊपर जा सकता है नीचे जा सकता है, क्योंकि वहां पर हमारी जो साइकोलॉजी हमने डेवलप की थी इतने टाइम के अंदर दोस्तों, वो खत्म हो जाती है, क्योंकि वहां पे दूसरे इंसान की साइकोलॉजी आपकी साइकोलॉजी के साथ मिक्स होकर डिसीजन को चेंज कर सकती है। तो इन चीज़ों को ध्यान रखो और अगर आप एज एन कैरियर trading को चूज करना चाहते हो तो बस ये बात ध्यान रखो कि असली पैसा है आपके हाथ में। अगर पैसा है तो सब के सब आपके साथ हैं, अगर पैसा नहीं है ना तो कॉमन सी बात है आपका होने ना होने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्तों। तो ये चीज आती है, फाइनल प्रोडक्ट पैसा है और अगर आप पैसा कमा सकते हो share market से, उन कंपनीज के साथ काम करके जो दुनिया में अपना नाम बना चुकी हैं, जो कि इतनी बड़ी बन चुकी हैं कि अभी वो बंद होने लायक नहीं है, अब वो बंद होंगी भी नहीं, तो आप उन कंपनी के साथ काम क्यों ना करें? आप क्यों एक छोटी सी जॉब के पीछे पड़ रहे हो कि भाई मुझे दस बीस तीस हजार रुपए कमाने हैं, जबकि आप अपनी स्किल्स को नहीं जानते। जब तक आप अपनी स्किल्स पे काम नहीं करोगे ना तब तक कुछ भी नहीं होने वाला है। जैसे कि मुझे नहीं पता था कि मैं स्विमिंग कर सकता हूँ, मुझे नहीं पता था कि मुझे पानी में जाना पसंद है, मुझे स्विमिंग करना पसंद है। जब पहली बार गया उसके बाद फील हुआ कि हाँ यार ये चीज़ अच्छी है, मजा आता है करने में। तो आप भी वो चीज़ ट्राई करके देखो। जब तक हम ट्राई नहीं करते ना तो कुछ नहीं होता। लाइक अगर हम ट्राई नहीं करेंगे तो कॉमन सी बात है कोई भी कैरियर चूज कर ही नहीं पाएंगे। तो एज एन ए कैरियर अगर हम बात करें trading की तो बिल्कुल सेफ, सिक्योर एंड आपको एक अच्छा रिटर्न प्रोवाइड कर सकता है, क्योंकि जब आप पहले साल काम करोगे तो कम पैसे के साथ और कम नॉलेज के साथ काम करोगे, बट जब आपका टाइम ग्रो करता रहेगा और आपकी नॉलेज ग्रो करती रहेगी तो आपको पैसा अगर कम भी है ना तो भी आप उससे अच्छा रिटर्न फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये है trading का फायदा। और trading जो है इतनी आसान होती तो सब करते, ये बात मैं मानता हूँ, बट अगर हम सीखने की बात करें तो सीखने से तो सब प्लेन उड़ाया जा सकता है, अगर नहीं सीखेंगे तो साइकिल भी नहीं चलाई जा सकती। तो वही चीज़ आप पे इंप्लीमेंट होती है। ट्राई करो एंड ग्रो करो।